VK NEWS, राष्ट्र के नाम।
हमारे जो डायरेक्टर हैं, अ, सुनिल राउत सर, उनसे भी जान लेते हैं। अ, सर आप ये बताइए, आप इस दिन को किस तरीके से सेलिब्रेट कर रहे हैं?
अ, देखिए, पहले तो आप तमाम जितनी महिलाएं हैं VK NEWS में, जितनी लड़कियां हैं, नारी शक्ति है, उन सबको सलाम, सैल्यूट और आपको बहुत बहुत शुभकामनाएं कि आप इस दिन को मना रही हैं, इस तरीके से मना रही उत्साह के साथ। वैसे मेरा ये मानना है कि नारी के लिए तो हर दिन है, अ, ठीक है, ये एक दिन हम सेलिब्रेट करते हैं, अ, महिलाओं के लिए और नारियों को सम्मान देते हैं, लेकिन हमारी परंपरा, हमारी संस्कृति, हमारी जो सभ्यता रही है उसमें नारियों को वैसे ही पहले स्थान दिया गया है। अ, यत्र नार्यस्तु पूज्यन्ते रमन्ते तत्र देवता, यह हमारी संस्कृति है कि यहाँ नारियों को पूजा जाता है, यहाँ नारियों का सम्मान किया जाता है। ये बात अलग है कि वक्त वक्त जब वक्त बदला, कुछ समय काल परिस्थितियाँ ऐसे आई कि हमारे देश में घूंघट प्रथा भी आई, बाकी चीज़ें भी आई, लेकिन, अ, अगर हम, हम हमारी, अ, पुरातन वक्त में जाएं तो देखें कि, अ, हमारे, अ, देश में ऐसी ऐसी विदुषियाँ हुई हैं जो आज के वक्त की हम, अ, जो नारी, अ, सशक्तिकरण की बेहद मिसाल रही है। गार्गी, मैत्री, पुष्पा, ममता, ये तमाम विदुषियाँ जो थी वो हमारे सनातन, अ, परंपरा की जो है वो संवाहक रही है और उन्होंने दिखाया है कि नारी सशक्तिकरण क्या है। कहते हैं कि नारी जो है, अ, मुझे स्मृति ईरानी की एक हालिया एक बयान याद आ रहा है कि उनसे किसी ने पूछा था कि आप भाई, अ, अपने शादी के जब फेरे लेते हैं तो नारी जो है वो पुरुष के पीछे क्यों, उसे आगे होना चाहिए। तो उन्होंने बहुत सही उदाहरण दिया था कि नारी इसलिए पीछे होती है कि अगर पुरुष पथ पर चलते हुए डगमगा जाए, गिर जाए, तो पत्नी उसे संभाल ले। तो ये नारी की हमारे देश में खूबसूरती है। हमें, अ, नहीं भूलना चाहिए कि महाकवि कालिदास जो है, अ, महाकवि कालिदास की जो पत्नी थी, महाकवि कालिदास को कालिदास ही उनकी पत्नी ने बनाया था। वो कभी मूर्ख हुआ करते थे, उन्हें मूर्ख कहा जाता था और, अ, वो विदुषी थी उनकी पत्नी। तो एक षड्यंत्र के तहत उनकी, अ, अ, विवाह जो है एक मूर्ख व्यक्ति से करा दिया जाता है ताकि उन्हें, वो, क्योंकि उन्होंने बड़े-बड़े विद्वानों को हरा दिया था शास्त्रार्थ में, तो उनका विवाह एक मूर्ख से करा दिया गया था ताकि उनको उसकी, अ, उन्हें लज्जित किया जा सके। लेकिन उस विदुषी के कहते कि संगत, संगत में जब उस विदुषी के संगत में वो मूर्ख आ गए तो वो आगे चलकर महाकवि कालिदास हुए, जिन्होंने कालजयी ग्रंथ लिखे, कई कालजयी ग्रंथ लिखे। तो ये नारी की महिमा है हमारे देश में। कहते हैं कि जो मैं बता रहा था कि विद्योत्तमा ने जैसे कालिदास बना दिया, मैं स्मृति जी का भी उदाहरण दे रहा था, तो नारी ही जो है वो नारी घर को सुंदर बनाती है। तो नारी ही शक्ति है नर की और नारी ही शोभा है घर की। अगर आपके घर में नारी नहीं होंगी तो आप घर को सुंदर नहीं बना सकते। अगर घर कोई सुंदर बनाता है तो नारी बनाती है। चूँकि मैं कुछ दिनों से अकेला हूँ इधर, तो मुझे पता है कि नारी की कमी क्या होती है और नारी घर को किस तरह से सुंदर बना सकती है। तो बस 4 लाइनों का एक शेर है, मैं सुनाना चाहूँगा। उसमें पीड़ा भी है, अ, उस नारी की आज के वक्त में कि दिन की रोशनी ख्वाबों को बनाने में गुजर गई, दिन की रोशनी ख्वाबों को बनाने में गुजर गई, रात की नींद बच्चों को सुलाने में गुजर गई, और जिस घर में मेरे नाम की तख्ती भी नहीं, जिस घर में मेरे नाम की तख्ती भी नहीं, सारी उम्र उस घर को सजाने में गुजर गई। तो ये नारी की पीड़ा है, लेकिन आज के दौर में वक्त बदल रहा है और नारियाँ आगे आ रही है। और जो हमारी सनातन संस्कृति में जो विदुषियाँ हुई हैं, जो महिलाएं हुई हैं, आज के दौर में भी महिलाएं आगे हैं और वो पुरुष को कंधे से कंधा मिला के चल भी रही है, उनको थाम भी रही है, उनको संभाल भी रही है। तो तमाम महिलाओं को शुभकामनाएं नारी दिवस की।